नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, सोने का भी एक समय होता है, ये तो सबको पता है, लेकिन कब नहीं सोना चाहिए आपको ये शायद बहुतों को नहीं पता है। कहते हैं हमारे शास्त्रों के अनुसार दिन में नहीं सोना चाहिए, ना ही पति पत्नी को एक साथ होना चाहिए दिन में। अब आगे आप खुद समझदार हैं। कहते हैं सुबह में भी सूर्योदय के पहले उठ जाना चाहिए। वैसे आजकल की इस बिजी लाइफ में संभव नहीं है, लेकिन फिर भी कोशिश कीजिए जल्दी उठने का और ताज़ी हवा में थोड़ा सा टहलाइए ताकि आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। कहते हैं सुबह अगर लेट से आप उठते हैं तो आपका जो मानसिक तनाव का लेवल है वो बढ़ जाता है। बाकी लक्ष्मी की जहाँ तक बात है तो अभी महानगरों में लोग बहुत जी तोड़ हार्ड वर्क करते हैं, मेहनत करते हैं, तभी वो धन कमा पाते हैं। और रात में अगर बारह दो बजे रात तक काम करेंगे तो भला दिन में एक दो घंटे लेट से उठेंगे ही, इसके लिए कहीं कोई बात नहीं है। लेकिन हाँ, सुबह में उठकर थोड़ी ताज़ी हवा ज़रूर खाया कीजिए। दोपहर के समय कभी भी भूल कर भी मत सोइए, ये हमारे शास्त्रों के अनुसार वर्जित है। कहते हैं इस समय सोने से पाचन तंत्र तो बिगड़ता ही है, साथ ही साथ आपका वजन भी बढ़ने लगता है और तनाव बढ़ता है। इसलिए पहले ज़माने में लोगों को समझाने का तरीका अलग था, इसलिए लोग बोल देते थे लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। लेकिन संभव है ये भी कि माँ लक्ष्मी दिन में सोने से प्रसन्न नहीं रहती जो दिन में सोते हैं। और सूर्यास्त के समय जब सभी देवी देवता पृथ्वी पर भ्रमण करते हैं संध्या काल में, इस समय नहीं सोना चाहिए। अगर आप इस समय सोते हैं तो उनकी कृपा आपको प्राप्त नहीं होती है। हाँ, शाम के समय आप मंत्रोच्चारण कर सकते हैं, इससे आपका दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाएगा। अब आप पूछेंगे ऐसा कैसे होगा, हर कोई तो एक ही काम नहीं कर सकता। जैसे अगर मान लीजिए आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, कोई बीमार है, तो ऐसे व्यक्तियों के साथ कोई भी नियम लागू नहीं होता। ये सारी चीज़ें एक स्वस्थ व्यक्ति के साथ लागू होती है। इसलिए हमारे शास्त्रों में बताया गया है कब नहीं सोना चाहिए। इससे संकटों का सामना करना पड़ता है और हमारे शास्त्रों में भी निषेध है। तो अब तो आपने समझ ही लिया होगा कि दोपहर के वक्त नहीं सोना चाहिए। गैस और अपच जैसी समस्या तो होगी ही, आपका याददाश्त पर भी बुरा प्रभाव पड़ेगा, वजन भी बढ़ेगा और सूर्यास्त के बाद तक अगर के समय अगर आप सोते हैं तो ऐसा करने से देवी देवताओं की कृपा से वंचित रह जाइएगा और दुर्भाग्य भी दस्तक दे सकता है। और सूर्योदय के बाद तक सोना ठीक नहीं है, बल्कि आप उठिए, ताज़ी हवा में जाइए। दिन में सोना वर्जित है।
देवी देवताओं का आशीर्वाद नहीं मिलता। कम से कम आप लोग दोनों तो कम से कम एक साथ ना ही रहिएगा तो अच्छा है। और वैसे हम सब की नींद बहुत प्यारी है और दिन में आपको सोने की आदत है तो हम आपको बतला दें कि अगर खासकर महिलाएं दिन में सोती हैं तो माँ लक्ष्मी की कृपा उन पर नहीं हो पाती। आपने पहले ज़माने में हमारे बड़े बुजुर्ग को देखा होगा, वो सोती नहीं थी दिन में, उन्हें पता था दिन में सो गए तो फिर खो गए, सारी चीज़ें खो जाएंगी, इसलिए नहीं सोते थे। अब आप भी संभल जाइए, उठिए और अपने कर्म को कीजिए, फिर देखिए जीवन में कैसे चमत्कार होता है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ LIKE और सब्सक्राइब कीजिएगा और SHARE कीजिए। कमेंट में हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा। हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।